हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं पवन और आप देख रहे हैं pawan info tech. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे किसी भी लैपटॉप या डेस्कटॉप कंप्यूटर को कैसे फॉर्मेट करते हैं या फिर उसमें Windows को कैसे इंस्टॉल करते हैं। दोस्तों, इसके पिछले वाले वीडियो में हमने आपको बताया था बूटेबल पेन ड्राइव कैसे बनाते हैं और बूटेबल पेन ड्राइव किसकी मदद से बनाते हैं तथा Windows 10 को कैसे डाउनलोड करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जिस किसी भी कंप्यूटर को आपको फॉर्मेट करना हो और अगर जो कंप्यूटर चालू अवस्था में हो तो सबसे पहले डेस्कटॉप पर जो भी आइकन बने हुए हैं उन्हें ध्यान से देख लें, इसमें कोई आपकी ज़रूरी फाइल्स वगैरह तो नहीं है। अगर जो ज़रूरी फाइल्स हों तो सबसे पहले उन्हें सेलेक्ट करें और यहाँ से रिमूव कर लें किसी ड्राइव के अंतर्गत। और दूसरी, कंप्यूटर के आइकन को डबल क्लिक करके ओपन कर लें और सी ड्राइव के अंतर्गत कोई फाइल गलती से आपने स्टोर करके रखा हो तो सी ड्राइव से हटाकर डी ड्राइव, ई या अदर किसी भी ड्राइव में रख लें, क्योंकि जब भी आप कंप्यूटर फॉर्मेट करेंगे या Windows इंस्टॉल करेंगे तो सी का ही सारा डेटा मिटता है। और तीसरे नंबर की जो ज़रूरी होती है डाउनलोड्स नाम के फोल्डर की, इसे ओपन करके आप चेक कर लें जो भी आपने इंटरनेट से डाउनलोड किया होगा डाउनलोड नाम के फोल्डर में स्टोर होता है, तो इसे भी अवश्य कॉपी कर लें, नहीं तो जब आप अपना कंप्यूटर फॉर्मेट करेंगे तो ये डाउनलोड नाम का फोल्डर का जो भी डेटा होगा वो सब गायब हो जाएगा। इस प्रकार हम दोस्तों डेस्कटॉप, डाउनलोड और सी ड्राइव के जो ज़रूरी डेटा हम रखे होते हैं उन्हें हटा लेना बहुत ज़रूरी होता है। उसके बाद दोस्तों अगर जो आपका कंप्यूटर चालू हालत में हो तो सी ड्राइव के ऊपर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ को क्लिक करें और जब प्रॉपर्टीज ओपन हो जाए तो इसमें आपको Windows 7, Windows 10 जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करना हो यहाँ पर मार्क के लिए कोई भी की यहाँ पर टाइप कर दें। तो मैंने यहाँ पे विन टेन टाइप कर दिया, अप्लाई और ओके कर दें। दोस्तों अगर जो इसका प्रभाव यहाँ पर दिखाई न दे तो यहाँ पर आपको कोई भी घबराने की बात नहीं है। जब आप कंप्यूटर को रीस्टार्ट करेंगे और बूट कराएंगे अपने पेन ड्राइव को तो वहाँ पर वो नाम दिखाई देगा। ये जो लेबल हमने लगाया हुआ है वो लेबल वहाँ काम करेगा कि कोई भी ड्राइव कौन सा ड्राइव होता है, तो ये सी ड्राइव पहचानने के लिए होता है। और यदि आप पहले से ये सब कुछ जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अब आप अपने कंप्यूटर को रीस्टार्ट कर लें या फिर शट डाउन कर दें और रीस्टार्ट होते और शट डाउन करने के बीच में अपने पेन ड्राइव को या डीवीडी राइटर में अपने डिस्क को लगा लें, जिससे कि कंप्यूटर फॉर्मेट करना चाहते हैं। चूँकि आज के वीडियो में हम बूटेबल पेन ड्राइव की मदद से इसे फॉर्मेट करना चाहते हैं, तो जब पीसी आपका रीस्टार्ट हो रहा होगा या फिर शट डाउन कर रहे होंगे, इसी अंतराल में अपने पेन ड्राइव को कंप्यूटर के बैक पैनल में यूएसबी पोर्ट में लगा दें, या अगर जो लैपटॉप हो तो किसी भी यूएसबी पोर्ट में लगा दें। और जब पीसी रीस्टार्ट हो तो बूट मेनू की को प्रेस करते रहें। तो ये तो रहा दोस्तों एक तरह का थ्योरेटिकल। चलिए अब इसे लाइव देख लेते हैं कि कैसे कंप्यूटर को फॉर्मेट करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अब अपने सीपीयू का पावर बटन प्रेस करें और जैसे ही प्रेस करते हैं पावर बटन को और मॉनिटर में लाइट दिखाना डिस्प्ले हो जाता है तो अपने कंप्यूटर के कीबोर्ड से बूट मेनू की प्रेस करें। क्योंकि हमारा मदरबोर्ड गीगाबाइट का है तो इसका बूट मेनू F12 की है। आपके कंप्यूटर या लैपटॉप में जो भी बूट मेनू होगा उसे आप प्रेस करें। तो मैंने F12 की प्रेस करा, जैसे मैंने F12 की प्रेस करा तो देखें यहाँ पे बूट मेनू ओपन हो गया है। सबसे पहले इसमें देखें तो DRW दिख रहा है, यानी कि DVD writer जो हमने लगाया है वो दिख रहा है। यदि आपने कंप्यूटर में बूटेबल डिस्क लगाया होगा तो इसे पहले पर ही सेलेक्ट रहने देंगे, और यदि ये नहीं लगाया होगा तो इसे छोड़ देंगे। दूसरे पर देखेंगे तो WDC दिख रहा है, यानी कि WD company का हार्ड डिस्क जो हमने लगाया है वो दिख रहा है। और तीसरे नंबर पर देखें तो सैंडिस्क डिस्प्ले हो रहा है। तो दोस्तों हमने बताया था इसके पहले वाले वीडियो में कि बूटेबल पेन ड्राइव कैसे बनाते हैं, और उसी पेन ड्राइव की मदद से हम इसे फॉर्मेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे सैंडिस्क को क्लिक कर देना है। जैसे ही सैंडिस्क को हम क्लिक करेंगे तो हमारा विंडो जो उसमें बूट हुआ था वो ऑटोमेटिक रन होना शुरू हो जाएगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। जब विंडो रन हो जाएगा दोस्तों तो Windows सेटअप का एक विंडो आएगा Windows के नाम से। इसमें लैंग्वेज सेलेक्ट करना होता है, टाइम और डेट को यहाँ पे सेलेक्ट करना होता है। तो आप चाहें तो यहाँ पे डेट एंड टाइम को आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर अभी कोई भी सेटिंग ना करें। यहाँ पर सिंपल नेक्स्ट को क्लिक कर दें। नेक्स्ट को क्लिक करने के बाद से फिर से उसी के अंतर्गत एक और विंडो आ जाएगा जहाँ पर इंस्टॉल now को क्लिक करना है। तो इंस्टॉल now को क्लिक करते ही सेटअप स्टार्टिंग का एक मैसेज आएगा और हमारा सेटअप स्टार्ट होना शुरू हो जाएगा। थोड़ी ही देर में applicable notice and licence term का विंडो आ जाएगा, जहां पर I accept the licence term के चेक मार्क को ऑन कर देना है और नेक्स्ट को क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट को क्लिक करते हैं तो यहाँ पर दो ऑप्शन हमें मिलते हैं। पहला मिलता है upgrade install Windows and keep files setting and application, और दूसरा मिलता है custom install Windows only advance. तो यदि आपके कंप्यूटर में पहले से Windows 8, Windows 8.1 या Windows 7 या कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम होगा उसे आप अपग्रेड करना चाहते हैं विंडो 10 में, तो आप पहले वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। लेकिन दोस्तों यहाँ पर हम फाइनली Windows को इंस्टॉल कर रहे हैं तो यहाँ कस्टम वाले ऑप्शन को क्लिक करना है। तो ध्यान रहे दोस्तों, यहाँ पर custom install Windows only advance को क्लिक करना है। जैसे इसे क्लिक करेंगे तो where do you want to install Windows के अंतर्गत हमें पहुंचा दिया जाएगा, जहां पर कि हमारा हार्ड ड्राइव शो करता है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखें तो हमारे कंप्यूटर के अंतर्गत सिर्फ एक ही ड्राइव है और उसे दो भागों में हमने डिवाइड करके रखा है। तो पहला है पार्टीशन वन और दूसरा है पार्टीशन टू। तो पार्टीशन टू को देखें दोस्तों तो ये सोलह सौ तिरसठ जीबी का है, मतलब एक हजार छह सौ तिरसठ जीबी। तो ये हमारा सी ड्राइव नहीं हो सकता है। किसी भी पार्टीशन के अंतर्गत हम देखेंगे जो कम से का हो या फिर अगर जो उसका नाम आपने टाइप करा होगा तो यहाँ पे डिस्प्ले होगा।
कम जीबी।
तो जो ये 200 जीबी की आपको न्यू वॉल्यूम दिख रही है, यही हमारी सी ड्राइव है। इसे सेलेक्ट करके फॉर्मेट को क्लिक करना है और ओके को क्लिक कर देना है। जैसा ऐसा करते हैं तो यह फॉर्मेट कंप्लीट हो जाता है और Windows इंस्टॉल होने के लिए यह तैयार हो जाता है। दोस्तों, अगर जो यहीं पर आपको पूरा पार्टीशन करना हो तो सभी ड्राइव को सिलेक्ट करके डिलीट कर लें और फिर से पार्टीशन क्रिएट कर लें। लेकिन दोस्तों, इसकी हमने एक सेपरेट वीडियो अलग बना कर रखी हुई है, जिसे देखकर आप पार्टीशन करना आसानी से समझ सकते हैं। लेकिन यहाँ पर बात करें दोस्तों तो किसी का भी कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, खुद का हो या किसी कस्टमर का हो, तो सिर्फ सी ड्राइव को ही आप फॉर्मेट करें, न कि आप उसके डी ड्राइव, ई ड्राइव का डेटा लॉस कर दें। और अगर जो डी ड्राइव, ई ड्राइव को फुल पार्टीशन करना हो तो एक बार उससे जरूर आप बात कर लें कि पूरा ड्राइव हमें डिलीट करके फॉर्मेट करना है। तो यहाँ पे मैंने सिर्फ सी ड्राइव को सेलेक्ट करा और यहाँ पे नेक्स्ट को क्लिक कर दिया। जैसे नेक्स्ट को क्लिक करेंगे तो हमारा Windows इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। तो देखें यहाँ पे इंस्टॉलिंग Windows का एक विंडो है जिसके अंतर्गत इसका स्टेटस दिख रहा है, कॉपिंग Windows फाइल, जो कि Windows फाइल कॉपी हो गई है। उसके बाद से getting files ready for installation यहाँ पे जीरो परसेंट दिख रहा है। यह ऑटोमेटिक ही हंड्रेड परसेंट होगा, जो कि देखें अभी एक परसेंट हो गया। तो इसे कंप्लीट होने तक दोस्तों आपको वेट करना है। दोस्तों ये कितनी देर में कंप्लीट हो जाएगा यह डिपेंड करता है आपके पेन ड्राइव पर, आपके एसएसडी पर, आपके एचडीडी पर और आपके डीवीडी राइटर पर। अब ये सोच रहे होंगे कि ये चारों ऑप्शन से इस पर क्या फर्क पड़ने वाला है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, यदि आपने अपने कंप्यूटर में एचडीडी लगाया होगा और साथ ही साथ आप डीवीडी से इसे फॉर्मेट कर रहे होंगे तो डीवीडी बार बार घूमता है, फिर डेटा वो डिजिटल होता है और फिर वो कॉपी होता है, फिर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होता है, तो उसमें प्रक्रिया लंबी हो जाती है। अगर जो उसी की जगह पे आप पेन ड्राइव से इसे फॉर्मेट कर रहे हैं तो थोड़ी ये तेजी से होगा, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं इसे पेन ड्राइव से फॉर्मेट किया जा रहा है और ये बहुत तेजी से हो रहा है। अब और भी तेजी से यदि आप चाहते हैं तो आप अपने कंप्यूटर में एसएसडी का उपयोग करें। चूंकि एचडीडी और एसएसडी में जमीन और आसमान का अंतर है, क्योंकि एचडीडी में एक डिस्क होता है जो डिस्क घूमता है, फिर डेटा उसका हेडर पढ़ता है और उसे रीड राइट करता है। लेकिन यहीं पर एसएसडी की बात कर लें तो उसमें घूमने लायक कुछ भी नहीं होता है, वो सब कुछ चिप पर मौजूद होता है जिससे डेटा को आसानी से पढ़ा जा सकता है। तो जब पेन ड्राइव से एसएसडी वाले डिस्क को हम फॉर्मेट करते हैं तो एचडीडी की अपेक्षा वो आधे से भी कम समय में फॉर्मेट हो जाता है। तो दोस्तों यदि आप कंप्यूटर को तेज करना चाहते हैं या फिर वीडियो मिक्सिंग करते हैं और अपने कंप्यूटर को फास्ट करना चाहते हैं और अपने प्रोग्राम को तेजी से ओपन करना चाहते हैं तो आप अपने कंप्यूटर में एसएसडी अवश्य लगा लें। तो अभी देख रहे हैं ये एचडीडी है और पेन ड्राइव से फॉर्मेट हो रहा है, तो यहाँ पर 100% होने तक इंतजार करना है। तो चलिए इंतजार करते हैं।
जब यह प्रक्रिया पूरी तरह से पूर्ण हो चुकी होगी तो आपका Windows अपने आप रीस्टार्ट होगा। तो यहाँ पर 10 सेकेंड का टाइम लेता है। आप चाहें तो रीस्टार्ट नाउ को क्लिक करके तुरंत रीस्टार्ट कर सकते हैं। दोबारा जब पीसी रीस्टार्ट हो तो फिर से बूट मेनू को प्रेस करते रहें तब तक जब तक कि बूट मेनू न आ जाए। जब दोबारा बूट मेनू आ जाए तो इस बार अपने हार्ड डिस्क ड्राइव को सेलेक्ट करें और एंटर कर दें। यदि आप माउस से क्लिक कर रहे होंगे तो हार्ड ड्राइव को क्लिक करें। जैसे क्लिक करेंगे तो अभी जो Windows उसमें इंस्टॉल हुआ था उसी को फाइनली इंस्टॉल करने का विंडो आ जाएगा, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। दोस्तों, दोबारा पीसी रीस्टार्ट होने के बाद सारी सेटिंग Windows अपने आप करता है, तो यहाँ पे थोड़ा सा वक्त लग सकता है और वक्त लगता भी है, तो यहाँ पर आपको थोड़े से धैर्य रखने की आवश्यकता है। आपकी पीसी ऑटो ही सेटअप हो जाने के बाद से कुछ ज़रूरी सेटिंग आपसे करवाने के लिए विंडो एक्सप्लोर करेगी, तो वहाँ पर आपको कुछ ज़रूरी सेटिंग को ऑन ऑफ करना है, और यदि नहीं करना चाहते हैं तो आप पहले से बने बनाए फीचर्स को भी आप लागू कर सकते हैं। तो यहाँ पर थोड़ा सा धैर्य रखें। यहाँ पर दोस्तों जो सेटिंग है सेम वैसे ही रहने दें, यस को क्लिक कर दें। और यहाँ पर अगर जो इंडिया इंग्लिश सेलेक्ट करना चाहते हैं आप तो सिलेक्ट कर सकते हैं, जो कि कीबोर्ड का लेआउट होता है। चाहे तो आप यूएस भी रख सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, दोनों का सेम है, बस बोलने में अलग होता है। तो फिलहाल मैं इंग्लिश इंडिया को सिलेक्ट कर ले रहा हूँ और यहाँ पर यस को क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद से सेकेंड कीबोर्ड लेआउट आ रहा है, तो इसे स्किप कर देना है। सेकेंड लेआउट नहीं चाहिए, सिर्फ एक ही कीबोर्ड का लेआउट चाहिए, तो इसे स्किप कर दें। और यहाँ पर अब देखेंगे let's connect you to a network. Network से आप कनेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड में I do not have internet वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इसे क्लिक कर दें। जैसे क्लिक करेंगे तो अब उसके आगे आपको कुछ सेटिंग के ऑप्शन पर पहुंचा दिया जाएगा, जहां पर आपको कंटिन्यू विथ लिमिटेड सेटअप को क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही कुछ देर में आपके कंप्यूटर को यूज करने वाले पर्सन का नाम अर्थात यूजर का नाम पूछा जाएगा। तो यहाँ पर यूज करने वाले पर्सन का नाम टाइप कर दें। तो चलिए मैं यहाँ पे टाइप कर दे रहा हूँ यूजर का नाम, जिसकी यह पीसी है, और यहाँ पर नेक्स्ट को क्लिक कर देना है। नेक्स्ट को क्लिक करने के बाद यहाँ पर सुपर मेमोरेबल पासवर्ड फिल करना है। यदि आप चाहते हैं आपको Windows को शुरू करते समय पासवर्ड पूछे तो यहाँ पर आप पासवर्ड फिल कर सकते हैं, जिसे आप बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल कोई पासवर्ड नहीं रखें और यहाँ पर नेक्स्ट को क्लिक कर दें। नेक्स्ट को क्लिक करने के बाद फिर से थोड़ा सा वक्त लगेगा और थोड़ी देर बाद में कुछ और एसेसरीज की सेटिंग के लिए यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, जहाँ पर यस को क्लिक कर देना है और एक्सेप्ट को क्लिक करना है। एक्सेप्ट को क्लिक करने के बाद कुछ और सेटिंग्स आ जाएंगे जिसे ऑन ऑफ यहाँ से आप कर सकते हैं, लेकिन इसमें सभी के सभी यूजेबल हैं, तो यहाँ पे कुछ भी छेड़छाड़ ना करें और एक्सेप्ट को क्लिक कर दें। अब एक्सेप्ट को क्लिक करने के बाद से थोड़ी ही देर में देखें Windows की तरफ से हाई संदेश आ रहा है और यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है, जल्दी ही आपके डेस्कटॉप स्क्रीन को रेडी कर दिया जाएगा, आपके लिए थोड़ी देर वेट करें। तो यहाँ पर आपको थोड़ी देर इंतजार करना है, पेशेंस रखना है। ध्यान रहे कि अपने पीसी को यहाँ पर किसी भी सूरत में शट डाउन या बंद नहीं होने देना है। तो चलिए यहाँ पर वेट करते हैं। Windows इंस्टॉलेशन के बाद ये पहला स्क्रीन है जिसे हम डेस्कटॉप बोलते हैं। तो देखें जब Windows इंस्टॉल होता है या computer फॉर्मेट करते हैं तो डेस्कटॉप स्क्रीन पर रिसाइकल बिन और माइक्रोसॉफ्ट एज नाम का तो यहाँ पर सबसे पहले हम this PC या my computer के आइकन को ला देते हैं।
दो ही आइकन होते हैं।
उसे लाने के लिए डेस्कटॉप स्क्रीन पर राइट क्लिक करें और पर्सनलाइज को क्लिक करें और पर्सनलाइज को क्लिक करने के बाद से थीम्स को क्लिक करें और थीम्स को क्लिक करने के बाद उसके राइट हैंड साइड में जाएं, नीचे की तरफ स्क्रॉल करते हुए यहाँ पर मिलेगा आपको डेस्कटॉप आइकन सेटिंग्स, इसे क्लिक करना है। इसे क्लिक करने के बाद computer जो लिखा हुआ नजर आ रहा है यहाँ पर चेक मार्क लगा देना है, अप्लाई करके ओके को क्लिक कर देना है और इसे कैंसिल कर देना है। आप देखेंगे this PC यहाँ पर डिस्प्ले हो रहा है। तो आज के वीडियो में हमने सीखा दोस्तों कि बूटेबल पेन ड्राइव की मदद से अपने computer को कैसे फॉर्मेट करते हैं और इसके आगे की जो प्रक्रिया है दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो आप हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसे दोस्तों में शेयर कीजिए। यदि हमारे लिए आपके पास कोई सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करके हमें बताइए, हम आपके सुझाव को जरूर लागू करेंगे। तो मिलते हैं आपको नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।